इनके विधायक तो ऐसे फिर रहे हैं जैसे खेत में आपके यहाँ सांड। को, कोई ना पूछता ना भगा सकता उनको।
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की मैनपुरी लोकसभा सीट व रामपुर तथा खतौली विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव के लिए माहौल गर्म होने लगा है। मैनपुरी से समाजवादी पार्टी ने akhilesh yadav की पत्नी और स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव की पुत्रवधू डिंपल यादव मैदान में उतरी हैं। वहीं खतौली विधानसभा सीट रालोद के खाते में गई है, जहां से jayant chaudhary और akhilesh yadav ने मिलकर के पूर्व विधायक बाहुबली madan bhaiya को उतारा है। madan bhaiya अभी फरवरी मार्च 2020 में हुए चुनाव में लोनी से रालोद के कैंडिडेट थे, लेकिन नंद किशोर गुज्जर ने उन्हें कुछ मतों से हरा दिया था। अब वो खतौली पहुंच गए हैं ताल ठोकने के लिए। अभी तक बीएसपी और कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार उपचुनाव के लिए घोषित नहीं किया है। 17 नवंबर तक नामांकन होना है, आज 14 तारीख है। यदि बीएसपी और कांग्रेस उपचुनाव में कैंडिडेट नहीं उतारती है तो फिर खतौली का चुनाव भी काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि सीधा मुकाबला होगा आरएलडी कैंडिडेट madan bhaiya और बीजेपी कैंडिडेट जो भी उतरेगा। इस बीच jayant chaudhary जो रालोद के प्रमुख हैं, वो पहुंचे खतौली विधानसभा क्षेत्र के पीपलहेड़ा में। वहां पे एक जनसभा की और सुनिए उन्होंने क्या कहा।
के विधायक 255 जिताए, एक कम हो गया, दो सौ चौवन हो गए। अब दो सौ चौवन से एक और बढ़ा के दोबारा 255 जिताने में आपको क्या मिल रहा है? क्या मिलेगा जनता को? इनके विधायक तो ऐसे फिर रहे हैं जैसे खेत में आपके यहाँ सांड। को, कोई ना पूछता ना भगा सकता उनको। तो ये सांडों को खूब खुराक दिया आपने साढ़े पांच साल में, इन्हें और खुराक देनी है या इनसे निजात चाहते हो? तो, <laughs> तो सीधी सी बात है, रोक काट दो और एकजुटता का परिचय देकर ही हम चित कर पाएंगे। जिनका मुकाबला है वे बेहद होशियार लोग हैं, उन्हें कम मत आंकिएगा। उन्हें मालूम था कि चुनाव तो होगा, लेकिन क्या कह रहे थे, नहीं नहीं तो नियम नहीं है, नियम नहीं मालूम नहीं है, कानून में ऐसी कोई प्रावधान नहीं है। उन्हें मालूम था, वो तभी से चुनाव की तैयारी में लग गए।
जैसा कि आपने सुना, वो साफ कह रहे हैं कि बीजेपी के विधायक ऐसे भाग रहे हैं जैसे कि सांड। वो गन्ना की दर और भुगतान का मुद्दा उठाते हैं क्योंकि जानते हैं कि ये जाट लैंड है, मुजफ्फरनगर की ये सीट है और इस पूरे बेल्ट की किसानों की समस्या है गन्ना मूल्य का भुगतान और उसका स-, वाजिब रेट।
लिहाजा वो नस पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके पास तो 255 विधायक है, एक विधायक कम भी हो जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इधर फ़र्क पड़ेगा। लिहाजा आप वस्तु स्थिति को समझिए, भावनात्मक मुद्दों पे वोट न कीजिए, भावनाओं में मत बहिए, आप जो है असली मुद्दों को पहचानिए, तब जा कर के बनेगी बात। और jayant chaudhary के इस स्पीच से क्षेत्र में माहौल गरमाने लगा है और चुनावी होने लगा है। अभी देखते हैं कि उपचुनाव की तारीख आते आते क्या-क्या होता है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।